तो बाबा धीरेन्द्र शास्त्री का एक चर्चित हो गए थे पिछली बार जब अंध मुक्ति निर्मूलन समिति, अंधविश्वास निर्मूलन समिति ने उन पर आरोप लगाया था। अंधभक्ति निर्मूलन समिति ने श्याम मानव भी एक एक राष्ट्रीय फिगर बन गए थे। अब उनका यह विरोध पॉलिटिकल रंग ले चुका है क्योंकि श्याम मानव का समर्थन कर रहे हैं कांग्रेस के वरिष्ठ नेता, एमपीसीसी अध्यक्ष, महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी अध्यक्ष नाना पटोले जी। उन्होंने सरकार को पत्र भी लिखा है। क्या क्या लिखा है मैं बता दूं। महाराष्ट्र प्रगतिशील विचारों वाला राज्य, राज्य में अंधविश्वास नहीं फैलना चाहिए, ऐसे भोंदू बाबाओं से दूर रहना चाहिए। बाबा ने किया संत तुकाराम का अपमान, बाबा बागेश्वर के कार्यक्रम को मंजूरी न दे, आस्था और भावनाओं से खिलवाड़ न हो। नाना पटोले जी मेरे साथ होंगे। साथ ही साथ इस बहस में आगे विजय शंकर तिवारी जी जुड़ेंगे जो विश्व हिंदू परिषद के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं। मेरे साथ अतीकुर रहमान साहब जुड़ेंगे, इस्लामिक स्कॉलर हैं जो खुद मुंबई से आते हैं। शिवानी दुर्गा जी हैं, माँ शिवानी दुर्गा हिंदू धर्मगुरु हैं। आपको ओम नमः शिवाय शिवानी दुर्गा जी। और सबसे पहले मैं नाना पटोले जी से शुरुआत करूंगा, वन टू वन उनके साथ करूंगा। सबसे पहले आपको लगता है कि राज्य में अंधविश्वास नहीं फैलना चाहिए, ऐसे भोंदू बाबाओं से दूर रहना चाहिए, तो मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी के जो सबसे बड़े नेता हैं, आपके मुख्यमंत्री रह चुके कमलनाथ, वो तो उनके दरबार में जाकर हाजिरी लगाते हैं। आपको क्यों लगता है कि ये भोंदू बाबा है? नाना जी।
दीपक जी, मैं मैं खुद हिंदू हूँ, मैं कांग्रेस का अध्यक्ष हूँ। हिंदू की भावना और हिंदू का रक्षण करना मेरी जवाबदारी है। कोई बीजेपी ने उसका कॉन्ट्रैक्ट नहीं लिया है। मेरा पहले बात मैं आपको स्पष्ट करता हूँ। जब ये महाराष्ट्र में आए महाराज, ये अपने bageshwar baba, तब इन्हें यहाँ के संत श्रेष्ठ तुकाराम महाराज जी के बारे में जो अपशब्द निकाले और राज्य में एक बड़ा लोगों में आ, लोगों में गुस्सा हुआ और लोगों ने उसका बड़ा विरोध किया। और विरोध होने के बाद उस समय में उनके बीजेपी के कुछ लोग बोलते हैं कि उनने माफ़ी मांगी थी, तो मैं एक किसी के कनपट में कोई मार दे और फिर बोले कि मैं माफ़ी मांगता हूँ, ऐसा तो नहीं होता ना। अगर ये bageshwar baba ये अगर संत है तो संतों की भाषा संत अगर नहीं समझ सकते और एक अच्छे संत को जो आपने देखा होगा कि महाराज का जो अर्थसंकल्प जो देवेंद्र फडणवीस ने शुरुआत में ही तुकाराम महाराज जी के बातों को रखकर आगे लेके गए, तो तुकाराम महाराज कितने बड़े थे इसका मतलब वहाँ से होता है। तो इसलिए मैंने उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस हो, हमारे एकनाथ शिंदे हो मुख्यमंत्री, उनको एक खत लिखा और उनको कहा कि भाई ये इस तरह से महाराष्ट्र के संतों का अपमान करने वाला कोई बाबा आता है तो उसको आपने नहीं तो और आके कुछ बोल देगा और उससे महाराष्ट्र का वातावरण खराब होगा। तो कानून व्यवस्था सिर्फ सरकार की जवाबदारी नहीं होती, वो अपोजिशन की भी होती है। और इस वजह से मैं उनको एक लेटर लिखा है। और हमारा काम नहीं है कोई कोई कार्यक्रम रोकने के लिए जाना वगैरह, उसका कोई विरोध करना, यह हमारा कांग्रेस का काम नहीं है।
हमारा काम है कि जो कुछ घटनाएं होती है और वैसे लोग आकर यहाँ पे हमारे राज्य का वातावरण खराब करना चाहते हैं, लोगों में लड़ाना चाहते हैं, धर्म धर्म में लड़ाना चाहते हैं, तो महाराष्ट्र में ऐसा होना नहीं चाहिए। यही बात हमने कही है।
ठीक है,
हमारा विरोध उतना ही है। हमारा कोई बीजेपी पे जब हमला होता है तब वो हिंदुओं को सामने लाती है। आज महाराष्ट्र में किसानों की आत्महत्या हो रही है तो वो भी तो हिंदू है। सरकार को हमने बार बार कहा है कि आप जो किसानों का नुकसान हुआ है, किसान आत्महत्या कर रहे हैं, उसको मदद करो। सरकार बोलती है हम तपास करेंगे, हम चौकसी करेंगे, हम उसका पंचनामा करेंगे। रोज किसानों की आत्महत्या महाराष्ट्र में हो रही है, वो तो हिंदू है, फिर हिंदुओं के लिए क्यों नहीं दौड़ रहे? सिर्फ हिंदुओं को वोट के लिए अगर बीजेपी यूज करती है और इस तरह का वक्तव्य करती है और जनता की भावनाओं को नहीं समझती है, तो इसकी बात मैं एक लोक प्रतिनिधि करके मैं सरकार के सामने रखना मेरा दायित्व बनता है और मैंने किया।
ठीक है, ठीक है, बिल्कुल आपने बिल्कुल ठीक बात कही, लेकिन एक बात में अंतर है नाना जी, मैं वो आपसे रिक्वेस्ट करके पूछना चाहूंगा। ए क्या ए बाबा भोंदू है, बाबा अंधविश्वास फैला रहे हैं, आप इसलिए उनको नहीं आने देना चाहते, या इसलिए क्योंकि उन्होंने संत तुकाराम का, का, को, का अपमान किया है, या दोनों चीजें? ये साफ कर दीजिए।
देखो, मैं वो क्या बाबा है क्या नहीं है, मैंने उनको तो कभी सुना नहीं है, मैंने कभी उनसे मेरा कोई परिचित नहीं है। लेकिन संत तुकाराम जी उन, उनके बारे में आप सिर्फ हमारा महाराष्ट्र नहीं पूरा देश जानते हैं। और तुकाराम महाराज जी का यानी गुरु गोविंद जी भी तुकाराम महाराज जी को मानने वाले में से थे।
बिल्कुल सही कहा,
ऐसे महान संतों की परंपरा में तुकाराम महाराज है, तुकाराम महाराज है। और वैसे संतों के बारे में अपशब्द अगर कोई निकालता है तो उनके बारे में क्या बोला जाए? आप ही दीपक जी निर्णय लीजिए। मैं मैं कोई संतों का और किसी का अपमान करना मेरा कभी कार्य रहा नहीं। मैं संतों को सम्मान करने वाला आदमी हूँ, लेकिन संतों का अगर वो संत है तो संतों का सम्मान करना संतों का काम था। जिस तरह से वक्तव्य किया गया है तो उसका उसका तो उसका तो हिसाब होगा।
ठीक है, बिल्कुल सही। आपके दिमाग में जो सवाल था, ठीक है, आपके आपके दिमाग में जो सवाल था संत तुकाराम जी के बारे में, क्योंकि मैं महाराष्ट्र के बहुत निकट से आता हूं, मैं बहुत अच्छी तरह जानता हूं उनका कितना सम्मान है। यही सवाल मैंने बाबा bageshwar dham से पूछा था अपने पिछले एक इंटरव्यू में, क्या आपने संत तुकाराम का अपमान किया, संत तुकाराम जी का? सुनिए उन्होंने क्या कहा था और उन्होंने क्या बात अपनी कही थी मेरे इस इंटरव्यू में, सुनिए एक बार। आप, आपके बारे में एक आरोप और लगा आप पर, और कल महाराष्ट्र में कुछ इलाकों में इसका बहुत विरोध हुआ कि आपने संत तुकाराम को लेकर कुछ आपत्तिजनक बात कही है अपनी कथा के दौरान, उसके बारे में क्या कहेंगे स्वामी जी, संत तुकाराम जी को लेकर?
हाँ, बहुत अच्छा। संत तुकाराम हमारे आदर्श हैं, हमारे जीवन है। संत तुकाराम से हमने बहुत शिक्षाएं ली, उनके लोगों को आहत पहुंची, हमने निश्चित रूप से बड़े विनम्र रूप से उनसे क्षमा मांगी। और पुनः आपकी टीवी से भी जिनको भी किसी संत के शब्दों को लेकर के अगर बुरा लगा, हृदय में पीड़ा पहुंची, तो हमारा ध्येय कदापि ये नहीं था और स्वप्न में भी नहीं हो सकता, क्योंकि हम संतों के कारण तो हम तो कभी किसी संत के ऊपर टिप्पणी या संत के का अवहेलना या मजाक कर ही नहीं सकते, फिर वरना हम कहाँ रहेंगे। तो पुनः हम हाथ जोड़ करके विनम्र पूर्वक हृदय हृदय से क्षमा मांगते हैं कि संत तुकाराम के प्रति हमारा ऐसा कोई भाव नहीं।
ठीक है, आपने हाथ जोड़कर क्षमा मांग ली, बड़प्पन दिखाया है बाबा जी आपने। ठीक है, ये उस इंटरव्यू की क्लिपिंग थी। नाना पटोले जी क्या कहेंगे इस पर जो उन्होंने हाथ जोड़कर माफी मांगी? मैंने खुद ने उनको बोला था आपने ऐसा किया है, बोलिए क्या कहना है आपका इस पर। और महाराष्ट्र में उस दिन विरोध प्रदर्शन चल रहा था, इसीलिए उनका इंटरव्यू किया गया था।
तो दीपक जी, आपने बात सही कही है और आपने उनसे पूछा भी है, क्योंकि मेरे को तो आज एक बीजेपी वाला कह रहा था कि ऐसा कहाँ बोला है उनने गलत, हाँ ऐसा तो बोल ही नहीं सकते, वो तो महान है। अभी आपने हमको सुनाया है कि bageshwar baba ने मैंने उनके बारे में गलत बोला था, गलती हुई, मैंने उनसे क्षमा मांगता हूँ, ये ये भी बात कही है। तो बीजेपी कहती है कि ऐसा नहीं है, जैसे वो गुजरात से निरमा आता है और भ्रष्टाचार आदमी बीजेपी में चले जाता तो साफ हो जाता, तो हमारा एक एमएलए उस तरह की बात कर रहा था आज बीजेपी का। मेरा ये कहना है, मुझे, मैं ना हिंदू और मुसलमान के बारे में बात करना चाहता हूँ। जब भी ऐसा कुछ मौका आता तो क्यों ही हिंदू की बात करते हैं? तो मेरा यही कहना है कि जब संतों का, अगर वो संत है bageshwar baba, मैंने मैंने शुरुआत में कहा कि भाई मेरा उनका तो कभी संबंध आया नहीं है, लेकिन तुकाराम महाराज जी के बारे में आप भी जानते हो, अगर उनके बारे में इस तरह का वक्तव्य होता है तो वो बाबा कैसे हो सकते हैं? ये सवाल अपने आप अपने मन में आ सकता है। अगर संत संत की भावनाओं को नहीं समझ सकते तो वो संत कैसे हो सकते हैं? यही मेरा सामान्य सवाल है। मैं अगर हिंदू धर्म का हूँ तो मैं संतों के बारे में इतना ही जानता हूँ और मैं किसी पे टिप्पणी नहीं करना चाहता और मेरा कभी स्वभाव भी नहीं रहा है। जहाँ गलत होगा वह गलत मैं गलत बोलूँगा और उसके लिए मुझे जो भी दंड भुगतना पड़े तो मैं भुगत दूंगा, लेकिन गलत होगा तो गलत ही बोलूंगा, सच नहीं बोलूंगा। और जो मेरा स्वभाव तो दीपक जी आप जानते हो।
ठीक है, आपने कहा, एक मिनट एक मिनट एक, एक मिनट, आपने कहा कि बीजेपी हिंदुओं को आगे कर देती है, ये एक राजनीतिक नैरेटिव है और आपके इस आरोप को मैं शब्दशः मानता हूं कि बीजेपी क्या ऐसा करती है। हाँ, बीजेपी के विरोधी दल बोलते हैं कि बीजेपी ऐसा करती है, लेकिन क्या आपने रॉन्ग नंबर डायल कर दिया यहां पर? क्योंकि कमलनाथ जी तो उनका आशीर्वाद लेने जा रहे हैं और कमलनाथ जी को अभी चुनाव का सामना करना है नवंबर में, आपको करना है अप्रैल मई में, तो क्या नाना पटोले ने रॉन्ग नंबर डायल कर दिया?
नहीं दीपक जी, मैंने शुरुआत में ही कहा हूँ, मैंने कोई रॉन्ग नंबर नहीं डायल किया हूँ। मेरा bageshwar baba से कोई संबंध आया नहीं कभी, मैंने कभी उनको देखा नहीं है, ना कभी सुना है उनको।
तो आपने उनको भोंदू बाबा क्यों लिख दिया?
आपने कहा कि शुरुआत में छः महीने, नहीं नहीं, अरे जब बाबा अगर संत को नहीं समझ सकते और जो तुकाराम महाराज जी जैसे संतों को नहीं समझ सकते तो वो बाबा कैसे हो सकते हैं? मेरा सवाल एकदम सिंपल है, मेरा कोई जब वो एक संत के बारे में कोई टिप्पणी करते हैं तो संत नहीं हो सकते, ये मेरा कहना है। आप उसका, आप ही उसका जवाब दीजिए।
Zee News.